हाई फ्रेंड विल्कम टू माई चैनल नीतू किरियेटिव कॉर्णर फ्रेंड्स आज हम बनाएंगे आर्टिफिसियल स्टोन इसे बनाना बहुत आसान है तो चलिए हम इसे बनाना सुरू करते हैं इसे बनाने के लिए हम घर में पड़े वेकार कागज या न्यूज पेपर को लेंगे इसे हाथों से मसल कर एक जगा करके स्टोन का सेप देंगे टेप की हेल्प से इसे कभर करेंगे अगर आपके पास टेप नहीं है तो कोई भी प्लास्टिक ले और इसे इसे कभर कर दें कभर करने के बाद हम बॉल पूटी लेंगे और इसे कभर करेंगे बॉल पूटी का डो कैसे बनाते हैं इसका वीडियो मैंने पहले बनाया है लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगे इसे अच्छी तरह से कभर करके पानी की हिल्प से इसे स्मूथ कर ले हमने जो इस्टोन बनाया है वो अच्छी तरह से सूख गई है तो अब हम इसे कलर करेंगे कलर और डिजाइन आप अपने पसंद के मताविक ही करें आपको जो कलर डिजाइन पसंद है आप वो कलर करें friends stone market में काफी महंगा मिलता है और इस तरह से अगर आप stone बनाते हैं तो ये artificial stone काफी कम खर्च में बनके तयार हो जाता है और ये बिल्कुल original stone की तरह दिखता है इसमें सबसे अच्छी बात तो ये है कि इस stone को आपने खूद बनाया है इसमें जो color और design है वो आपके अपने पसंद के है friends मैंने जितने भी color इसमें यूज किये हैं वो सारे के सारे acrylic color है color को मैंने Amazon से मंगवाया था मैं इसका भी link आप वो description box में दे दूँगी आप इसे online भी मंगवा सकते हैं या आप इसे local shop से भी खरीच सकते हैं friends हमेशा color करते समय एक बात का ध्यान रखे कि जब एक color आपका सूख जा तब उस पे कोई दूसरा color कर रहे हैं कि जब कि ये कोई इसे हैं प्रप्रोप। झाल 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 प्रफेश प्रफेश को मैंने बस color से डीजाइन किया है और कुछ को मैंने तीन चमच बॉल कूटी में एक चमच पानी और एक चमच फेविकौल मिक्स करकर के गाणधा paste का और उसे कोन बहर के उससे design बना लिया आप इस तरह से भी डिजाइन बना सकते हैं डिजाइन बनाने के बाद आप इसे कुछ देर के लिए सूखने के लिए रख दे और जब ये प्रॉपर सूख जा तब आप इस पे कलर करें इस स्टोन को मैंने अंटिक लुक दिया है इसे मैंने बॉल पूटी के गाड़े पेस्ट से डिजाइन किया और उसके बाद इसे सूखने के लिए रख दिया जब ये प्रॉपर सूख गया तो मैंने इसे ब्लैक कलर से कलर करके उसके बाद मैंने इस पे गोल्डन मटैली कलर से कलर किया है फ्रेंट्स हमारा अर्टिफीसियल स्टोन बन के तयार हो गया है आप भी इसे बनाएं और इस अर्टिफीसियल स्टोन से घर को डेकोरेट करें मुझे comment section में comment करके जरूर बताएं कि ये अर्टिफीसियल स्टोन आपको कैसी लगी अगर ये वीडियो आपको अच्छी लगी हो तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें वीडियो को लाइक करें अपने दोस्तों के साथ सेयर करें फिर मिलूँगी नेक्स्ट वीडियो में थैंक्यू फॉर वाचिंग इस वीडियो बाई